नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में unlock 2 की घोषणा, 17 जून तक लॉकडाउन। झारखंड में unlock 2 की घोषणा कर दी गई है। बता दें 10 जून से unlock 2 के तहत जमशेदपुर छोड़कर सभी जिलों में दुकानें खुलेंगी। जमशेदपुर छोड़कर बाकी 23 जिलों में अब कपड़ा, जूता, श्रृंगार प्रसाधन आदि की दुकानें भी खुल सकेंगी। ठेला आदि दुकानों को शाम 4 बजे तक खोलने की अनुमति दी गई है। बता दें शनिवार शाम 5 बजे से रविवार सुबह 6 बजे तक कंप्लीट लॉकडाउन रहेगा। इस दौरान निजी वाहन और सामान्य आवागमन भी बंद रहेगा। बता दें रेस्टोरेंट से होम डिलीवरी के साथ साथ टेक अवे की अनुमति भी प्रदान की गई है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह फैसला लिया गया। राजधानी रांची सहित अन्य जिलों में प्री मानसून की बारिश शुरू हो गई है। बता दें राज्य के कई हिस्सों में अगले 11 जून तक हल्की बारिश के साथ तेज हवा चल सकती है। पूर्वानुमान में बताया गया है कि बुधवार को राज्य के कई हिस्सों में हल्की से मध्य दर्ज की बारिश हुई। इसके साथ ही वज्रपात और तेज हवा चलने की भी संभावना है। बता दें मौसम विभाग के अनुसार पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, रांची, बोकारो, रामगढ़, हजारीबाग, खूंटी, गुमला सहित अन्य इलाके में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। मौसम की स्थिति 11 जून तक बनी रहेगी। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। unlock 2 में क्या खुला और क्या रहेगा बंद? सभी सरकारी एवं निजी कार्यालय एक तिहाई मानव संसाधन के साथ शाम 4 बजे तक खुलेंगे। वीकेंड लॉकडाउन के दौरान शनिवार शाम 4 बजे से सोमवार सुबह 6 बजे तक सभी दुकानें जैसे सब्जी, फल, किराना की दुकान सहित अन्य दुकानें बंद रहेंगी। वीकेंड लॉकडाउन के दौरान स्वास्थ्य सेवा से संबंधित दुकान खुले रहेंगे। रेस्तरां से भोजन की होम डिलीवरी होगी। Shopping mall, cinema hall, club, bar, banquet hall, multiplex बंद रहेंगे। स्टेडियम, जिम, स्विमिंग पूल और पार्क पहले की तरह ही बंद रहेंगे। स्कूल, कॉलेज समेत अन्य सभी शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। पर लाभुकों को घर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें एक साथ 5 व्यक्ति से अधिक के जमा होने पर रोक है। शादी विवाह में अधिकतम 11 व्यक्ति ही शामिल हो सकते हैं। अंतिम संस्कार कार्यक्रम में अधिकतम 20 व्यक्ति के शामिल होने की अनुमति है। श्रद्धालुओं के लिए धार्मिक स्थल बंद रहेंगे। जुलूस पर रोक जारी रहेगी। अंतर जिला और अंतर्राज्य बस परिवहन पर रोक जारी रहेगी। मेला और प्रदर्शनी पर रोक जारी रहेगी। निजी वाहन से एक जिले से दूसरे जिले जाने के लिए और दूसरे राज्य से झारखंड आने के लिए या झारखंड से दूसरे राज्य जाने के लिए ई पास जरूरी होगा। दूसरे राज्य से झारखंड आने वालों को 7 दिनों का होम क्वारंटीन में रहना अनिवार्य होगा। वहीं सार्वजनिक स्थान पर मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का हर हाल में पालन करना होगा।
झारखंड में बस परिवहन 17 जून तक प्रतिबंधित। झारखंड सरकार की ओर से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की अवधि 17 जून तक बढ़ा दी गई है। ऐसे में परिवहन आयुक्त ने बुधवार देर रात आदेश जारी कर कहा है कि राज्य में बस परिवहन पूरी तरह प्रतिबंधित रहेगा। आदेश में कहा गया है कि अंतर्राज्यीय तथा राज्य के अंदर चलने वाली बसों का परिचालन 17 जून सुबह छह बजे तक पूरी तरह प्रतिबंधित रहेगा। बता दें, जिला प्रशासन या उद्योग खनन इकाइयों द्वारा अपने कर्मियों के लिए बस का आवागमन जिला प्रशासन की अनुमति से होगा। सभी तरह के अंतर्राज्य तथा अंतर जिला आवागमन के लिए पास आवश्यक होगा। पुलिसकर्मी आधी बांह की वर्दी में कर सकेंगे ड्यूटी। झारखंड के पुलिसकर्मी अब हाफ बांह की वर्दी पहनकर ड्यूटी कर सकेंगे। इसे लेकर पुलिस मुख्यालय की ओर से एक आदेश जारी किया गया है। इस संबंध में मुख्यालय की ओर से सभी जिले के एसएसपी, एसपी और सभी वाहिनी के कमांडेंट को पत्र लिखा गया है। हर हाल में फुल बांह की वर्दी पहनकर ड्यूटी करने से अब पुलिसकर्मियों को मुक्ति मिली है। बता दें, इस मामले में जारी किए गए आदेश को संशोधित करते हुए 10 जून से ग्रीष्मकालीन वर्दी टोपी सहित पहनकर ड्यूटी करने का आदेश दिया जाता है। पूर्व में फुल बांह की वर्दी पहनकर ड्यूटी करने का आदेश जारी किया गया था। झारखंड में जल्द बनेगा हेल्थ कॉरिडोर, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने राज्य में जल्द हेल्थ कॉरिडोर बनाने पर जोर दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य के हर व्यक्ति को बेहतर और सुलभ स्वास्थ्य सुविधा मिल सके, इसके लिए राज्य सरकार हेल्थ कॉरिडोर की दिशा में कार्य कर रही है। यह सिर्फ कोरोना संक्रमण के दौरान ही नहीं बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों में अन्य बीमारियों के इलाज में मददगार साबित होगा। झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर में युवाओं पर ज़्यादा कहर। झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर ने युवाओं पर कहर बरपाया है। खासकर तीस से चौवालीस आयु वर्ग के युवा न केवल संक्रमित हुए बल्कि कई की मौत भी हो गई। स्वास्थ्य विभाग आईईसी के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आंकड़ा जारी करते हुए बताया कि अप्रैल 2020 से अभी तक झारखंड में कुल तीन लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर लोग संक्रमित हुए। इनमें पहली लहर में एक लाख अठारह हज़ार छः सौ उनतीस लोग और दूसरी लहर में दो लाख ग्यारह हज़ार चार सौ सत्रह लोग संक्रमित हुए हैं। निजी स्कूलों के फीस बढ़ोतरी के मामले में जल्द फैसला करेगी झारखंड सरकार। कोरोना संक्रमण को लेकर स्कूल बंद है। बता दें, ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई हो रही है। पिछले साल सरकार की ओर से स्पष्ट निर्देश था कि बंद अवधि के दौरान सिर्फ शिक्षण शुल्क लेना है। वहीं इस बार सरकार की ओर से अब तक कोई निर्णय नहीं मिला है। स्कूल प्रबंधन इसका फायदा उठाते हुए शिक्षण शुल्क के साथ अन्य फीस भी बच्चों से लेने लगे। इसके अलावा शिक्षण शुल्क में दस फीसदी तक बढ़ोतरी भी कर दी गई है। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने लॉकडाउन में बंद स्कूलों की फीस को लेकर विधि विभाग से राय मांगी है। झारखंड में 302 नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार छिहत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतालीस सौ तिरासी है। भारत में तिरानवे हज़ार आठ सौ अट्ठाईस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख उनसठ हज़ार छः सौ पचपन है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह लाख पैंसठ हज़ार चार सौ सतासी है।
बाल सुधार गृह की सुरक्षा में तैनात पंद्रह पुलिसकर्मी हटाए गए। रांची के डूमरदाग स्थित बाल सुधार गृह में शराब पार्टी का मामला सामने आने के बाद रांची पुलिस ने कार्रवाई की है। वहां सुरक्षा में तैनात सभी पंद्रह पुलिसकर्मियों को हटा दिया गया। उन्हें लाइन हाजिर करते हुए नए पुलिसकर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। बता दें, नए पुलिसकर्मियों को भी सख्त हिदायत दी गई है। यह कार्रवाई बाल सुधार गृह से शराब पार्टी का वीडियो वायरल होने के बाद की गई। वैक्सीन लगवाने के बाद बुखार आ जाए तो चिंता न करें। यदि वैक्सीन लगवाने के बाद बुखार आता है तो चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, इसे नकारात्मक न ले। बुखार इस बात का संकेत है कि आपका शरीर एंटीबॉडी बना रहा है। यह कहना शहर के वरिष्ठ डॉक्टर अभिषेक रामाधीन का है। बता दें, डॉक्टर अभिषेक ने बताया कि जिन लोगों को कोरोना हो चुका है वे तीन से चार महीने बाद ही वैक्सीन लगवाएं, क्योंकि कोरोना के कारण शरीर पहले ही एंटीबॉडी बना चुका है। विदेश में नौकरी व पढ़ाई करने वालों को 28 दिनों में कोविशील्ड की दूसरी डोज। विदेशों में नौकरी व पढ़ाई करने वाले लोगों को अब न्यूनतम चार सप्ताह अर्थात 28 दिनों में कोविशील्ड की दूसरी डोज लग सकेगी। बता दें, केंद्र द्वारा इसे लेकर जारी गाइडलाइन को झारखंड में लागू करने के निर्देश दे दिए गए हैं। इसके तहत विदेशों में नौकरी पढ़ाई करने वाले तथा टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम का हिस्सा बनने वाले के लिए कोविशील्ड की दूसरी डोज न्यूनतम अट्ठाईस दिनों में दी जा सकती है। दूध के कंटेनर में पशु तस्करी। चतरा जिले के वशिष्ठ नगर थाना पुलिस ने मंगलवार की रात तस्करी के लिए ले जा रहे सत्रह मवेशियों को बरामद किया है। बता दें, पशु तस्कर इन जानवरों को दूध डिलीवरी वाले कंटेनर में लेकर जा रहे थे। हालांकि तस्कर और वाहन का चालक पुलिस को चकमा देकर नौ दो ग्यारह हो गया। बता दें, पुलिस ने वाहन को जब्त कर लिया है। यह कार्रवाई पुलिस अधीक्षक ऋषभ कुमार झा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर हुई है। कोरोना की तीसरी लहर आई तो झारखंड के छियासी सौ दस बच्चे हो सकते हैं गंभीर। कोरोना की संभावित तीसरी लहर से निपटने को लेकर एक्शन प्लान तैयार करने वाली एम्पावर्ड कमेटी का अनुमान है कि यदि यह लहर आई तो झारखंड में कोरोना से संक्रमित होने वाले बच्चों में दो लाख सत्रह हजार बच्चे लक्षण वाले हो सकते हैं। इनमें छियासी सौ दस बच्चे गंभीर हो सकते हैं, जिनके लिए पेडियाट्रिक आईसीयू की आवश्यकता होगी। इन बच्चों के उपचार के लिए राज्य में किस तरह से संसाधनों की आवश्यकता होगी, एम्पावर्ड कमेटी ने इसकी विस्तृत अनुशंसा राज्य सरकार से की है। पुस्तक विवरण वेबसाइट में अपलोड करने का निर्देश। रांची जिले में विद्यार्थियों को निःशुल्क बांटे जा रहे पुस्तकों का डाटा ऑनलाइन करने का निर्देश शिक्षकों को दिया गया है। बता दें, यह निर्देश जिला शिक्षा अधीक्षक ने दिया है। डीएससी ने प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी सह प्रखंड संसाधन केंद्र समन्वयक को पत्र लिखकर डाटा ऑनलाइन करने को कहा है। शिक्षकों को प्रतिदिन बांटे जा रहे किताबों की जानकारी e Vidyavahini dot jharkhand dot G O V dot in पर उपलब्ध करानी है।
टाना भक्तों के लिए विशेष टीकाकरण। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि महात्मा गांधी के अनुयायी टाना भक्तों के लिए राज्य सरकार विशेष कोरोना टीकाकरण अभियान चलाएगी। उन्हें वैक्सीन से लाभान्वित किया जाएगा। उन्होंने बताया कि टाना भगत आज भी बापू के सिद्धांतों पर चलते हुए अपना जीवन यापन कर रहे हैं। राज्य सरकार उन्हें अपनी धरोहर मानती है, इसलिए राज्य सरकार का कर्तव्य है कि उनकी सुरक्षा के लिए उन्हें टीकाकरण का लाभ दे। इस बाबत स्वास्थ्य विभाग को निर्देश दिया गया है। अधिकारियों को कह दिया गया है कि टाना भक्तों के लिए विशेष टीकाकरण अभियान चलाकर उन्हें टीकाकरण से लाभान्वित किया जाए। धन्यवाद।